वैसे तो आपने बहुत सारी कहानियां सुनी होगी, लेकिन ऐसी कहानी जो आपको सोचने में मजबूर कर दे और आपका दिल दहला दे, ऐसी बहुत ही कम कहानियां होती है। और ऐसी ही एक कहानी है पंद्रह साल की Anne Frank की। Anne Frank पंद्रह साल की एक जूइश लड़की थी जो बहुत कम उम्र में ही इस दुनिया को छोड़ के चली गई और उनके द्वारा लिखी गई डायरी जब पब्लिश हुई, जो उन्नीसवीं सदी की सबसे ज्यादा बार पढ़ी जाने वाली बुक है। ये कहानी है Anne Frank की बहादुरी की और हार न मानने वाले उनके जज्बे की। एना को डायरी लिखने का बहुत शौक था। वो अपने घर परिवार, अपने दोस्तों और वो किस नज़र से दुनिया को देखती है, ये अपने डायरी में लिखा करती थी। इस डायरी की शुरुआत में Anne Frank बताती है कि उनके फादर ने उनके बर्थडे पे ये डायरी उन्हें दी और उन्होंने इस डायरी का नाम किटी रखा। कहानी की शुरुआत होती है जब एना बारह साल की थी। उनकी एक बड़ी बहन भी थी जिनका नाम मार्गोट था। उन्होंने अपनी डायरी में अपने टीचर का भी जिक्र किया जो उन्हें अक्सर मना करते थे ज़्यादा बात करने से। Anne Frank एक बहुत ही चुलबुली लड़की थी जिन्हें बातें करने का बहुत शौक था। टीचर के बार बार मना करने के बावजूद वो अक्सर बातें करती थी और क्वेश्चन पूछती थी और इसीलिए एक बार उनके टीचर ने उन्हें पनिशमेंट में एक ऐसे लिखने दिया और टॉपिक का नाम था the chatter box. और इस टॉपिक का मतलब था एक ऐसे इंसान के बारे में लिखना जो बहुत बातूनी है। और उन्होंने खुद पर ही ऐसे लिख दिया कि लड़कियों को बात करना बहुत पसंद होता है और ये आदत उन्हें अपनी माँ से मिली है और ऐसे ही बहुत सारी बातें। Anne Frank को शुरू से ही बुक्स पढ़ने का और लिखने का बहुत शौक था। वो अक्सर अपनी डायरी में अपने फीलिंग्स लिखती थी, वो क्या फील करती है, उनके इमोशन जब वो लोगों से मिलती है और उन्हें देखती है। Anne Frank लिखती है, किसी भी इंसान की तुलना में कागज में लोगों की बात को सुनने का और समझने की काबिलियत होती है और वो बदले में शिकायत भी नहीं करता। एना के टीचर ने कई बार उन्हें ऐसे लिखने का होमवर्क दिया होता है और जब भी वो एना के लिखी हुई बातें पढ़ते हैं वो सोच में पड़ जाते हैं कि बारह साल की लड़की ऐसी बड़ी बड़ी बातें कैसे लिख पा रही है और समझ पा रही है। और उनके टीचर ये महसूस करने लगे थे कि Anne Frank बाकी बच्चों से अलग है। फिर धीरे धीरे हम उस तरफ आगे बढ़ते हैं जब हिटलर के द्वारा वर्ल्ड वॉर की शुरुआत हुई। हिटलर ने यह कह दिया था कि जूइश लोग जर्मनी के लोग नहीं हैं और उनके साथ कोई खास व्यवहार भी नहीं किया जाता था। हर जूइश पर्सन को अपने कपड़े के साथ एक येलो स्टार पहनना पड़ता था ताकि दूसरे लोगों को यह पता चले कि वो जूइश है। जूइश लोगों को गाड़ियों का यूज़ करने की मनाही थी, यहाँ तक कि उन्हें साइकिलों में जाने का भी हक नहीं था। वो शॉपिंग नहीं कर सकते थे और ना ही सिनेमा देख सकते थे और रात में आठ बजे के बाद उन्हें सड़कों में निकलने से मना किया जाता था। उन पर बहुत सारी पाबंदियां थी और उनके पास ह्यूमन राइट्स जैसी कोई चीज़ नहीं थी। वो अपने घरों में रहते हुए भी एक मुजरिम की तरह जी रहे थे। यंग गर्ल Anne Frank लिखती है, नाजी लोग जूइश लोगों को मार रहे थे और उन्हें पकड़कर कंसंट्रेशन कैंप ले जा रहे थे, जहां उनके साथ जानवरों से ज्यादा बदतर सलूक किया जाता था। Anne Frank के फादर एक अमीर बिजनेसमैन थे। उन्होंने अपनी फैमिली के साथ छुपने का प्लान बनाया।
एना के फादर का प्लान उनके ऑफिस में छुपने का था। उन्होंने अपनी फैक्ट्री में ही एक ऐसा रास्ता बनाया जहां उनकी फैमिली आराम से रह सके और नाजियों को इस बात की खबर भी न हो। उन्होंने एक रूम बनाया और उसका दरवाजा बुक शेल्फ से बंद कर दिया। देखने में ये बुक शेल्फ की तरह दिखता था, लेकिन पीछे करने पर ये एक दरवाजे की तरह खुलता था। बिना किसी को पता चले वो वहाँ आराम से रहने लगे। उनके पास कई बड़ी प्रॉब्लम थी, जैसे नीचे फैक्ट्री का काम चल रहा होता है और इस बीच वो कोई भी हल्ला नहीं कर सकते क्योंकि नीचे काम कर रहे एम्प्लॉयज को इस बारे में नहीं पता कि Anne Frank की फैमिली छुप कर वहां रह रही है। और एना लिखती है कि उन्हें ये बिल्कुल पसंद नहीं था कि वो बाहर नहीं जा सकती, बच्चों के साथ खेल नहीं सकती, पार्क में नहीं जा सकती और साइकिल नहीं चला सकती। Anne Frank अक्सर अपने फादर से क्वेश्चन पूछती थी और उनके फादर उन्हें ये कहकर चुप करा देते थे कि नाजी लोगों को नहीं पता चलना चाहिए कि हम यहाँ छुप कर रह रहे हैं। सुबह के दस बजे से शाम के छह बजे तक नीचे फैक्ट्री में लोग काम कर रहे होते थे और इस बीच उन्हें कोई भी हल्ला नहीं करना होता है। बात करना तो दूर, उन्हें फ्लश करने की भी इजाजत नहीं थी क्योंकि इससे नीचे के लोगों को शक हो जाता। Anne Frank अपने डर को, अपने जज्बातों को बयां करती है कि उन्हें डर के साथ जीना पड़ रहा है कि कहीं वो पकड़े ना जाए, जबकि उनकी कोई गलती नहीं, वो भी नाजियों की तरह इस देश का हिस्सा है। करीब एक महीने बाद वहां वैन डान का परिवार पहुंचा, जो उनकी तरह ही एक जूइश फैमिली थी और वो साथ में रहने लगे। एना लिखती है कि उनके कई फ्रेंड को नाजी अपने कैंप में ले जा चुके हैं और उनके फ्रेंड अक्सर उनके सपने में आते हैं और उनके सामने मदद मांगते हैं। ये सपने उन्हें अक्सर परेशान करते हैं और वो बहुत ही डर जाती है। वो महीनों तक एक ही जगह में रहे और उन्हें घर से बाहर निकले हुए कई महीने हो चुके थे और खाने में उन्हें सिर्फ ब्रेड मिलता था। लेकिन एना कभी उनकी शिकायत नहीं करती थी क्योंकि उन्हें पता था कि सिचुएशन इससे भी बुरी हो सकती थी। अचानक एना के फादर की तबीयत खराब हो जाती है और इसके बाद भी वो डॉक्टर के पास नहीं जा पाते। इसके बाद एक और शख्स उनके घर छुपने आते हैं जो एक डेंटिस्ट होते हैं। वो सबसे हजारों तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, लेकिन बाकी लोग उन्हें चुप कराते हैं कि आप यहाँ हल्ला नहीं कर सकते और खास कर नीचे काम कर रहे उन एम्प्लॉयज के सामने, इसलिए जब वो छह बजे के बाद चले जाए उसके बाद ही हम बात कर सकते हैं। Anne Frank के फादर एक अच्छे बिजनेसमैन थे और इसलिए उनकी अच्छी पहचान थी, इसलिए कुछ लोग रात में आकर उन्हें जरूरत का सामान देते थे, जैसे खाना और कुछ कपड़े। लेकिन तब भी स्थिति बहुत ही खराब थी। एना ने अपने छुपने की जगह को सीक्रेट एनेक्स का नाम दिया था, जहां वो टोटल आठ लोग रहते थे। जैसा कि आप खुद ही समझ सकते हो कि उनकी हालात कितने खराब थे। स्टिल उन्हें होप था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और वो खुश थे कि उन्हें कैंप में नहीं जाना पड़ा। वो खुश थे इस बात को लेकर कि बाकी जूइस की तरह उनके साथ मारपीट नहीं हो रही थी और जब भी कोई दरवाजे में नॉक करता था तो उनका दिल बैठ जाता था और इसी डर और खौफ के साथ वो पूरे दो साल तक वहां रहे। सिर्फ प्लेन ब्रेड को खाते हुए एक कमरे में बैठ के डर और खौफ के साथ अपनी जिंदगी बिता रहे थे। एनी ये भी लिखती है कि अगर किसी को डाइटिंग करना हो तो हमारे छुपने की जगह उनके लिए परफेक्ट है, क्योंकि हमें ऐसा खाना खाना पड़ता है जिसमें मक्खन तो दूर के बाद स्वाद भी नहीं है। कुछ लोग जो फ्रैंक फैमिली को बाहर से सपोर्ट दे रहे थे वो अक्सर एना और उनकी सिस्टर के लिए कुछ बुक्स लाते थे और एना दिन भर बुक पढ़ती थी। एना लिखती है कि मैं दिन भर बिना खाए पिए भी लगातार बुक्स पढ़ सकती हूँ।
अक्सर उन्हें हॉर्न की आवाज़ें सुनाई देती थी, बम का फूटना, गोलियों का चलना, लोगों का चिल्लाना और दहशत, ये उनके लिए आम बात हो चुकी थी। वो एक दूसरे को जता रहे थे कि सब जल्दी ठीक हो जाएगा, लेकिन सब डरे हुए थे और खौफ में थे। एना को, जिसे बचपन से बातें करने का इतना शौक है, लेकिन उस कंडीशन में वो लोगों को अपनी फीलिंग भी नहीं बता पा रही थी, इसलिए वो अपनी डायरी में अपनी फीलिंग्स को लिखती थी। उस डायरी में जिसे पढ़ने वाला हर एक इंसान उनके उस डर को महसूस कर सकता है। एना लिखती है कि मैं एक पक्षी की तरह महसूस कर रही हूँ जिसके पास पंख तो हैं लेकिन मैं उड़ नहीं सकती। और यह चौदह साल की वो बच्ची कह रही है जिसने अभी तक अपनी ज़िंदगी की शुरुआत तक नहीं की। अक्सर जब खाली समय में वो अपनी डायरी के पुराने पन्नों को पढ़ती तो वो फील करती कि कुछ समय में ही मैं इतनी ज़्यादा समझदार कैसे हो गई। उनके शहर का माहौल हद से ज़्यादा बदतर हो गया था। हर तरफ चोरी और लूट मार फैली हुई थी। लोग खाने के लिए लड़ रहे थे। और जब ठंड का मौसम आया तो एनी के परिवार के पास उस ठंड से बचने के लिए भी कोई चादर नहीं थी, क्योंकि उनके कोयले एक महीने पहले ही खत्म हो चुके थे। अब रशिया बॉर्डर पर पहुंच गया था और जर्मनी ने हंगरी पर हमला कर दिया था। एनी आगे अपनी डायरी में लिखती है कि मैं बड़ी होकर जर्नलिस्ट बनना चाहती हूँ। उन्हें डायरी और कविता लिखने का बहुत शौक था, इस बात से पूरी तरह से अनजान कि कुछ सालों बाद उनकी पूरी जिंदगी बदलने वाली है। एनी लिखती है कि कोई भी शख्स या किसी भी इंसान की तरह मैं वो काम नहीं करना चाहती जिनके कामों को लोग भुला देते हैं, बल्कि मैं कुछ ऐसा काम करना चाहती हूँ जिनको सारी दुनिया और पूरा इतिहास याद रखे। और ऐसा हुआ भी। उनकी लिखने की कला और उनकी कहानी ने सभी लोगों का दिल छू लिया। पंद्रह साल की Anne Frank आगे ये भी लिखती है कि जब उनकी मौत हो तो उनके वर्ड्स को पढ़ के लोग इंस्पायर हो। और इसी के साथ एक दिन कुछ चोरों ने घर में घुसने की कोशिश की, लेकिन वो घर में घुस तो नहीं पाए, लेकिन बाहर वालों को ये बात पता चल चुकी थी कि अंदर कुछ जूइश लोग छुप कर रह रहे हैं। और ऐसे में उनकी पूरी फैमिली रात भर नहीं सोई, वो काफ़ी डरे हुए थे। एनी लिखती है कि वो पुलिस के आने का इंतजार कर रही थी और एक बागी की तरह अपने देश के लिए मरने को भी तैयार थी। एनी लिखती है कि जंग के बाद मैं एक ऐसी नागरिक बनूंगी जो दूसरों की मदद करे। एनी आगे एक सीक्रेट एनेक्स नाम की बुक लिखना चाहती थी और वो एंटी जूइश ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी लिखना चाहती थी, जो लोगों के मन में जूइश के लिए कितनी नफरत है वो इस बारे में लिखना चाहती थी। उनके पास एक छोटा सा एफ एम था जिससे वो देश की खबर सुन सकते थे और उन्हें पता चला कि अंग्रेजों ने जर्मनी में हमला कर दिया है। उन्हें यकीन था कि अब बहुत जल्द ही हालात पहले जैसे हो जाएंगे, लेकिन नाजियों को उनके छुपने के उस ठिकाने का पता चल गया और उन्होंने पूरी फैमिली को पकड़ लिया। और उनकी डायरी में आखिरी शब्द यही थे कि उनकी फैमिली को पकड़ा जा चुका है। और फिर उन्हें पकड़कर कॉन्सेंट्रेशन कैंप ले जाया गया, जहां मेल और फीमेल को अलग अलग कर दिया गया। उनके जितने भी एसेसरीज थे उनसे छीन लिए गए, उनके बैग्स, उनके जूते, यहाँ तक कि उनके बालों को भी काट दिया गया। उस कैंप में महामारी फैली हुई थी जहाँ साफ सफाई का नाम भी नहीं था। लोग बीमारियों से मर रहे थे। वहाँ लोगों से दिन भर हार्डवर्क कराया जाता था और खाना तो दूर की बात, वहाँ लोगों को पानी के लिए भी तड़पाया जाता था। नाजी लोग जूइश लोगों को जानवरों की तरह ट्रीट कर रहे थे। एक कमरे में बहुत सारे लोगों को ठूस ठूस के भर दिया गया था। दिन भर काम करने के बावजूद उन्हें अच्छे से खाना नहीं दिया जाता था, जिसकी वजह से पहले उनकी माँ और बाद में उनकी बहन मार्गरेट टाइफस नाम की बीमारी से मर गई।
एना सिर्फ पंद्रह साल की थी और इतना कुछ झेलने के बावजूद वो अभी तक हारी नहीं थी, लेकिन खाना न मिलने की वजह से उनका शरीर भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका था और वहाँ रहने वाले बाकी लोग उनकी बहन और उनके माँ के कपड़ों को छीन रहे थे, क्योंकि सभी को अपनी जान पहले बचानी थी। हम आराम से घर में बैठकर मोबाइल चलाते हुए कभी भी ये इमेजिन नहीं कर सकते कि उस समय एना क्या फील कर रही होगी। और कुछ दिनों बाद उनकी भी मौत हो गई। कैंप में चारों तरफ महामारी की वजह से लोग मरे पड़े थे और नाजियों ने एक बड़ा गड्ढा करके सभी को एक साथ दफन कर दिया। एना का पूरा परिवार खत्म हो चुका था सिवाय उनके फादर के। जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ और सब चीज़ नॉर्मल हुई तो उनके फादर ने उनकी फैमिली को ढूंढने की कोशिश की। उन्हें पता चला कि उनकी सारी फैमिली खत्म हो चुकी है। और जब वो उसी अपार्टमेंट में गए जहां वो दो साल से रह रहे थे तो उन्हें एना की डायरी मिली, जिसे पढ़ने के बाद वो रोने लगे और उस डायरी को पब्लिश कराने में उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी। तो दोस्तों, ये सारी कहानी मैंने आपको पंद्रह साल की Anne Frank की book the diary of young girl से बताई है। उम्मीद करता हूँ कि एना की स्टोरी ने आपको सोचने में मजबूर कर दिया होगा। और आप क्या फील करते हो Anne Frank की इस कहानी से, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अभी तक इस वीडियो को देखने के लिए thank you for watching, have a great day.